गुड मॉर्णिंग टू ओल, हाउ आर यू, आज हम हिंदी के पार्ट बारा नाम अमर हो जाएगा का अभ्यास कार्य पढ़ेंगे इस पार्ट में पिछले वीडियो में हमने इस पार्ट को पढ़ा था, इसमें हमने पढ़ा था कि हमारे छोटे छोटे काम करने से भी वो बड बाचित करें, यह आप डिसकस कीजे, बाचित कीजे, मिट्टी में बीच बोने से क्या बन जाता है, मिट्टी में बीच बोने से वो बीच रक्ष बन जाता है, ख, क्या जलाने से अंधकार दूर होता है, दीपक जलाने से अंधकार दूर होता है, ग, इट पर इट रखने से क्या बन जाता है इट परीट रखने से महल बन जाता है प्रश्ण दो निच्चे लिखे प्रश्णों के उत्तर दीजिए अब निच्चे लिखे प्रश्णों के उत्तर देना है कोई काम सरल केसे हो सकता है मिल जूलकर काम करने से जो भी काम होता है वो सरल बन सकता है तो मिल ज प्रश्न तीन पंक्तियां पूरी करें अब ये इनको आगे के पाट से पंक्तियां पूरी करनी है नन्ना बिच एक बोदे हम वही व्रक्ष बन जाएगा बिना रुके चलते जाए तो नाम आमर हो जाएगा अगर इट पर इट धरे हम महल खड़ा हो जाएगा ये आपको शक पंक्तियां आगे के पाट में से देखकर पूरी करनी है प्रश्न चार कविता की पंक्तिया पढ़कर निच्चे लिखे प्रश्न के उत्तर लिखें अब पंक्तिया पढ़ते हैं रोज समय पर सूरज उकता सांज हुई वर ढल जाए रोज समय पर चंदा आता भोर हुई वर छिप जाए सूरज एक सूबह के टाइम में आता है आप सभी को पता है कि सूबह सूरज उकता है और शाम को जो सूरज है वो छुप जाता है ढल जाता है डूप जाता है और रोज समय पर चंदा आता है, सूरज के जाने के बाद चंदा भी आता है और चान जो है वो सूरज के आने पर छिप जाता है सबका टाइम अपना अपना फिक्स है कि सूरज का भी एक सूबा के समय उखता है जित तुम्हारी होगी मानो जब भी काम है समय का तुम कीमत वे चानो कि समय बहुत अन्मो ले इसे वियर्थ नहीं गवाना चाहिए बीता समय न आए जो एक बाद चलो जाते है समय वो वापस लोटकर नहीं आता काम समय पर करने की ठानो जित तुम्हारी होगी मानो हर काम को आप समय पर करने की अगर ठान ले तो आपकी जित हो जाएगी आपकी जित ही पक्की है अब इनके प्रश्णों के उत्तर देंगे क सूरज कप उकता है और कप छिपता है तो सूरज सुबह के समय उकता है और शाम को छिपता है ख हमें किसकी कीमत भचानने चाहिए तो हमें समय की कीमत भचानने चाहिए ग हमें अपने सभी काम समय पर क्यों करने चाहिए क्योंकि बीता हुआ समय वापस नहीं आता है इसलिए हमें सब काम समय पर करना चाहिए इन प्रश्न उत्तरों कपनी कॉपी में लिखिये थैंक्यू